आज मैं आपके सांच शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार रेसिपी जो है मेदू वड़ा और इंस्टेंट संबर इसलिए है क्योंकि बिना विजिटेबुल वाला संबर है जिसको आप जट पड जो है बना सकते हैं और सिर्फ वड़ा और संबर जो है हमारे घर में बनता है नास्टे में कभी कभी तो सोचा कि आपके सांच शेयर करूं यह रेसिपी और यह संबर की रेसिपी मेरे अम्मी की रेसिपी है जो बहुत ही मज़ेका होता है तो चलिए शुरू करते हैं वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले दाल को जो है भीगोना है माश की दाल क तो वन कप जो है माश यहां पर हम ले रहे हैं तो आपकी फैमिली मेंबर्स के उपर डिपेंड है कि आपके घर में कितने खाने वाले हैं उस हिसाब से आप माश ले तो वन कप माश यहां पर मैं ले रही हूं इसको अच्छे से वाश कर देंगे और इसको रख देंगे 6-8 तक माश को भीगोना है तो रात भर मैं इसको रख दूँगी इसको फ्रिज में रखने की कोई जरूरत नहीं है आप इस तरह से बाहर रख दें तो इसको ठक कर रख देंगे मिलते हैं सुबा में तो सुबा हो चुकी है फ्रेंज तो चलिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि दाल जो है माश की दाल अच्छे से सोख हो चुकी है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो पानी इसमें ज्यादा डाल कर रखें क्यूंकि जब पानी में सोख होती है तो डबल हो जाती है उस हिस इसको अच्छो आप बारी है इसको पीसने की इसको जार में ट्रैंस्वर कर लें और उसके बाद इसमें आड़् कर देंगे हरी मिर्च यहां पर मैं 4-5 जो है हरी मिर्च जो है ड्री आड़ कर रही हूं आप अपने टेस्ट के मताभि कम या ज्यादा कर सकते हैं तो quarter teaspoon ginger garlic paste मैंने इसमें add किया है अगर आपके पास अद्रक है तो सिफ इसमें अद्रक डालें मेरे पास available नहीं थी इसलिए मैंने paste का इस्तेमाल किया है तो half teaspoon नमक हमने इसमें डाला है और quarter teaspoon cooking soda हमने इसमें डाला है और अब जो है इसको पीसेंगे तो थोड़ा थोड़ा पानी आट करके आप पीसें बहुत ज्यादा इसको पतला fine paste की तरह ना पीसें फोड़ा सा रवेदार हो और बैटर बड़ा बने उस हिसाब से आप पीस लें इस तरह से आप देख सकते हैं अगर बैटर पतला हो जाएगा तो बड़े नहीं बनेंगे friends तो अब देखें इस तरह से आपका बैटर हो और अभी इस आटे को एक बॉल में transfer कर दें उसके बाद इसमें आट कर देंगे चौप की हुई onion दो जो है medium size के प्याज हमने इसमें डाले हैं और हरा धनिया मुठी भर के हमने इसमें डाला है और साथ ही इसमें आट कर देंगे fresh कड़ी पत्ता अगर आपक सकते हैं बहुत ही मदे का जो है खाने में लगेगा तो अच्छे से इसको पटक पटक के mix कर दें ताकि इसमें air farm हो इस तरह से और इसको rest करने के लिए रख देंगे 5-10 मिनिट्स या अगर टाइम है तो आप आदे खंटे के लिए भी इस बैटर को रख सकते हैं तब तक जो से जो है बनाती है हमारे अमीजान इसको अच्छे से वाश करके वन डाफ कप इसमें पानी अड कर देंगे और साथ इसमें डाल दें टमाटर यहांपर मीडियम सैज के चाट माटर मैंने इसमें डाले हैं हाफ करके डाल दें और साथ ही half teaspoon हल्दी और 2 tablespoon cooking oil इसमें अड़ करें और बस lid को लगा कर चड़ा दे चूले पर 4 विजल्स के लिए आप चड़ाएं क्योंकि तुर की दाल है बहुत जल्दी जो है गल जाती है तो 4 विजल्स इसको काफी है 2 विजल्स हाई फ्लेम पे 2 विजल्स लो फ्लेम पे तो बस दाल जो है अच्छे से गल जाएगी तो सारा pressure release होने के बाद lid को open करें इस तरह से आप देख सकते हैं कि दाल अच्छे से गल चुकी है यहाँ पर और अब इसको blend कर देंगे तो इस तरह से इसको blend कर दें और अब जो है अच्छे से blend कर दिया है हमने संबर को और इसमें अड़ कर देंगे नमक अपने टेस्ट के मताबिख आप आड़ करें और संबर मसाला कोई भी बाहर का रेडी मेट संबर मसाला आप इसमें आड़ कर सकते हैं सामबर मसाले की रेसिपी भी घर में बनाने का तरीखा मैंने आपके साँ शेय किया हुआ है तो लिंक पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगे आप जाकर चेक कर लेना उसके बाद मैंने इसमें आड़ किया है हाफ टीस्पून रेचिली पॉडर ऑप्शनल है आप चाह अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसमें आड़ कर देंगे पानी पानी जो है मैंने इसमें 하फ लीटर जितना आड़ किया है डिपेंड है आपको consistency जो है इसकी किस तरह से आपको पसंद है पतला पसंद है या थोड़ा सा थिक सांबर आपको पसंद है उस हिसमें पानी और चुले पर चड़ा दें इसको अच्छे से बॉइल होने दें आप गरम हो चुका है वड़ों को फ्राइए करने की तो बैटर हमारा अच्छे रेस्ट कर चुका हैं अब बड़ों को होता है कैरी बैग उसका एक टुकड़ा कट करके उस पर पानी लगा के आप वड़े जो है बना सकते हैं तो इस तरह से मुझे आदत हो चुकी है अब और यह मैंने सीखा है हमारे फेमस आंधरा वाच करते हुए इनके वीडियो तो इस तरह से मुझे प्रैक्टिस से आ गया है तलना वड़े लेकिन रिस्की है अगर आप नहीं चाहते इस तरह से तो आप कैरी बैग से आराम से आप तल लें तो इस तरह से वड़ों को दोनों तरफ गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्र करसे करी आकर दों नसी और यहां संबर भी जो है अच्छे आपको दिखा दू करने की तो यह हमारे वड़े त्यारे बहुत ही उपर से क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है, सांबर भी बहुत मज़े का जो है लग रहा है, सर्फ कर देंगे अब, तो बहुत हिल्दी, टेस्टी, मज़िदार नास्टा जो है बन कर तयार है, हॉलिडेस हैं, तो बचों को अब बना कर खिलाईएगा जरूर, I hope कि आपको ये रेसिपी जो है जरू बॉक्स में दे दूँगी और रेसिपी के डीटेल्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी वड़ा और सांबर दोनों के भी और जो अथेंटिक सांबर होता है वेजटेबल्स वाला उसकी भी रेसिपी फ्रेंड्स में आपके साथ शेयर करूंगी, I hope कि आपको जो है हमारे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे, अगर पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, दुआओं में याद रखें, फिर मुलाखात होगी नेक्स वीडियो में, बाई, अलाह अफिस